असलामों अलाइकूम एने वेरी गुड मॉर्निंग जागो लहुर के साथ मैं हूँ सेयदा आर्मला हसन हमेशा की तिरा आज भी मैं पूरमीद हूँगे आप सब दिलको ठीक होंगे टीवी आन किया होगा आप निशाय का मग हाथ में लिया होगा और आप भेर साइड इंटॉमेशन समेखने के लिए तयार होंगे लिना कियूंकि आज के दिन हम आपके साथ इंटॉमेशन तो शेयर करेंगे मेडिकल जो आपके इशुस होते हैं उसको भी हम डिसकास करेंगे लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ रीसर्च शेयर करूंगे आपको बताऊंगी कि आज गुर्बत के खातमे का आलमी दिन मनाया जा रहा है और दुनिया भर की बात की जाए तो गुर्बत के हवाले से जो बेसिकली दिन मनाने का मकसद यही है कि लोगों में जो गुर्बत की जिन्दगी गुजारते हैं उनकी हालत दार को बहतर किया जाए और उन्हें बुन्यादी इन्सानी हकूब जो है दिलाने की जरूरत को भी उजादर किया जाए गुर्बत के खातमे का आलमी दिन जो पहली मरतबा मनाया गया वो 1993 में मनाया गया पाकिस्तान की बात की जाए तो हर दस में से चार अफ्राद जो है वो गुर्बत की जिन्दगी गुजारें और ये बहुत मेजर और एक कहले एक हुज नम्बो है अगर इसको ओवरॉल देखा जाए बहुत सारे हम बात करते हैं कि हमारे हम झारोमली जो मिडल कि बात की जाएं चार कर ही लेता है लोर मिडल है और जो गरीब जो बीजिकने लिए ज़रूरया आता है जिन्दगी भी उनका हसोल भी बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि हमने नॉर्मली यह प्रैक्टिस में देखा भी है और हमारे इद्गिर भी जब हम उब्जरूफ करते है तो आप चुंके महंगाई इसकदर जादा हो गई है एक्सपेंसे इतने जादा हो गई है चाहे वह एजुकेशन है एजुकेशन भी चले आप छोड़ें आप उ खूमत एकदमात कहती तो है करती है लेकिन खातिरखास के रिजर्ट्स अभी पौरी तोर पर जाहर डिफिनेटली नहीं हो सकते और यह एक्सपेक्ट भी नहीं किया जा सकते के गुर्बत के खात्में के साथ फॉरं तुम से नुमाया होना शुरू हो जाए लेकिन यहापे आपकी जो उजरत है उसका भी जो हिसाब किताब है वह भी कुछ इतना नहीं है हम बाहर वेस्ट्र कांट्रीज को देखा जाए हम चुके डिवेलिपिंग कांट्रीज में आते हैं लेकिन अगर हम बहुत चीजों में उनको फॉलो कर चे तो यह चीज़ पर में देखने चाह तो ऑनको फीकास करसाएं फीक में तो फो कस एक टम्दोर कमा लिए तो फिर आप टो यारा । हम किस तरह से एकस्पेक कर सकते हैं कि गुरुबगँ का खातिमा होगा कई जगों पे इतिजाज भी देखने में आते हैं, बहुत सारे लोग इतराज भी करते हैं, रोना भी रोते हैं, लेकिन एट देंट क्या है पॉलिसीज और इस तरह की ऐसी चीज़ जो स्टेट लेवल पर रिफॉर्म्स की जरूरत है क्योंकि ये इंडिविजली तो एक इंसा की सफ में खड़े हो रहे हैं या शामिल हो रहे हैं लेकिन इसके साथ सथ बहुत चारे ऐसे ड्रॉबैक्स भी हैं तो स्टेल हमारी जो मुल्क के अंदर या ऐसे क्राइसे हम दोचार हैं जिनने जल्द जल केटर करने की जरूरत है लेहाजा जो एक फामिली सर्कल चलता रहत फोकस किया जाए यह तो जनाब आपके साथ रीसर्च शेयर की कुछ एक इंट्रॉस्टिंग रीसर्च भी हमारे साथ और वह है जनाब एक अमरीकी मसवरा की जनाब रूबी स्लॉट्स की इस्तमाल सुदा टी बाक्स पर दीदा जेफ़न बारे देखने में आये सोशल मीडि आप देख सकते हैं कि यह ती बाक्स हैं जिनके उपर उन्हें पेंट किया चाहिए यह भी कुछ हमारे जैसी खातून थी जिनको हर वक्त चाय पीने का शौट था कि जाए दो ही काम थे एक चाय पीना और दूसरा पेंटिंग बनाना तो उन्हें ने दोनों कामों को कंबाइ पिर उन्हें का कि उन्हेंने सारे टी बाक्स पकड़े और उनको धूपने सुकाया और उसके बाद इनके उपर आठ पीसे बनाए यानिके पेंटिंग की और यह जो अमेरिकन खातून है इनकी पेंटिंग्स वाकी सोचल मीडिया पर बहुत ज़दा पॉपिलर हुई और उन कितनी बार एक बीमी से और कितनी जबदास पेंटिंग्स उन्हें एक टी बाक पर बनाई है आपने कभी सोचा होगा हम तो टी बाक चाहे प्या ठेंग दिया यह होती है क्रेटिविटी और इंसान के क्रेटिव सोच कि वो किस तरह से चीजों को युटिलाइज कर सकता है अब ज़रह हम आपके सहत की और बच्टों की सहत की हावाले से बात करें नॉर्मली स्मार्ट फॉन का इस्तमाल हम बहुत ज़ादा करते हैं एंवन चाहे बढ़े हैं चाहे बच्छे हैं हर बंदे के हाद पर एक स्मार्ट फोन हेगेजिट है और उसकी विज़े से हमारी किस तरह के इंपक्त आते हैं आपकी वीक होती है बच्चों के लिए स्पेशली बात की जाए तो आज कल हर बच्चे के हाथ में गयजिट है स्मार्टफोन है तो आज ही हम डिसकेशन करने वाले उसके लिए मैसे मौजूद होंगे जो क्या स्पेशलीस्ट है वेल्किम पित्यों डॉक्साइब आज करने गजिट नाम से बात करें इस्तमाल बहुत ज्यादा बढ़ गया इसका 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 इस्तमाल दिन बढ़ता जा रहा है और इसी वजह से एक ग्लोबल टर्म कोई है इसको डिजिटल आई स्ट्रेन के नाम से जाना जा रहा है क्योंके बुक रीडिंग और सारी जो चीजें पढ़ने वाली है वह आइसता इसता शिफ्ट होते जारी हैं डिजिटली और डिजिटल स्क्रीन का इस्तमाल चाहे वह एल सीरी हों चाहे वह आपके टैबलेट्स हों आपकी कंप्यूर स्क्रीन हों यह सब इस्तमाल बढ़ता जा रहा है और उसके नतीजे में पैदाने वाली कुछ चीजें ऐसी सामने आई हैं क्लेनिकल साइंस में जिनको ग्रूप कर अगर हर वक हाथ में ग्याज़ट लिए बेठर रहेगा तो आंकों पर स्ट्रेस भी है इसकी वज़े से भी बहुत सारे में जी इसमें देखें जो नॉमल रीडिंग अगर आप किसी किताब की रीडिंग कर रहें तब भी आपकी आंक पर स्ट्रेन है आप तो जब आप दू पर एड़ कर देती हैं क्योंकि इनको ब्राइट होने के लिए लाइट एमिट करनी है तो वह लाइट का एड़िट स्ट्रेस होता है तो यह मौडरेट यूज तो बारहाल ठीक है लेकिन आप यह देख लें कि आपका बिलिंक रेट कम हो रहा है नॉमल आंक पंदरा मिनट ए जिससे आंखें खुछ खोना शुरू होती हैं ड्राइ हो सकती है आप कॉंस्टेंट यूज ऑफ नियर फोकसिंग के वज़ा से आंके मसल्स पर जो इंटरनल मसल्स उन पर स्ट्रेन आ सकता है लेट कर पढ़ने से अपना डिस्टंस पॉपर मेंटेन ना करने से थकावट हो स उन सकती है खास वर अज़ आप इस इस में इस्ताम घियो रात के वर आऐ लाइट को ये खिलाते हैं तैंप खास्तौर शार आप भलु लाइट कि उक्वर्ड़स हैं वहה उसकी इसमिर्ड कर जिस्का उपकी स्लीप इस रूर उसकी आप्सकिःट की स्लीप तो चुंके अब हम कहने के गादू समार्फोन के इसनमाल है लाइट के अलमेंट भी आड़ हो गया तो आइसेट के लिए क्या थियाती तदा भी बच्छों को टाइमिंग होनी चाहिए किस तरह से बच्छों के आइसेट पर कंट्रोल क्युंके छोटी एज में अगर आइसेट हाँ अगर आपके ग्लासिस का नंबर है और आप मॉबाइल फोन भी यूज कर रहे है तो वो स्ट्रेंड हो जाएगा बच्छा ज्यादा स्ट्रेंड फिल करेंगा लेकिन इसका को डारेक्ट तालुक अबसमें अभी तक अविरेंस नहीं है इसकी अगर उसकी ग्लासिस का न का मॉडरेट यूज पर ले जाएं तो बच्चे रिकवर कर सकते हैं उन सब चीजों से जो डिवेलप हो रही है लेकिन आइसाइड पे इसका इसका को डारेक्ट एफेक्ट इस तांसे लिए अचार रख सफ हमारा नॉमली तूंके बच्चे ऐसे होते हैं उनको आइडिया न बच्चे आम तोर पर अगर बहुत जादा बड़ा नंबर ना हो तो बो नहीं बताते कि उनको कैसा नजार है वो एग्जियूम करते हैं कि शायद ऐसा ही नजर आता हो इसी लिए जो बच्चों की जो फर्स्ट एग्जैमिनेशन है वो स्कूल की एज जो के साड़े चार पा है तो हम क्रेक्टिव एक्षिन फर्स्ट सेवन यर्ज अफ लाइफ में ही ले सकते हैं बच्चे की उसके बाद आंखों को लेजी आई डिवेलप होने का चांस होता है बाद में अगर पता लग भी जाए और हम एनक देना भी चाह रहे हो तो यूजिली विजिन पुरी तरह से रिकवर नहीं कर पाते हैं तो इसी वजह से बच्चों को स्क्रीन करना चाहिए हर बच्चे को चाहिए उसकी फैमिली में इस्ट्री है यह नहीं है विन विस बाउट तो स्कूल उसको चेक करना है कि उसकी विजिन कितनी है ऑप्टिमल है यह कम अग सब अभी अपने कि नंबर दूसरी आंग से कुछ फरक है तो यह नॉर्मल एड़ेप्टिव मेकैनिजम है ब्रेन का कि वह एक बलर इमेज को एक फोकस्ट दूसरी आंग के फोकस्ट इमेज की उपर सूपर इंपोज नहीं करेगा वह दूसरी आंग को जिसमें के नंबर फुरा सा बड़ा है यह फरक है उस इमेज को सप्रेस करना शुरू कर देगा ब्रेन अगर वह सप्रेशन चलती रहेगी अन्नोटिस चलती रहेगी बच्चे को नजर आ रहा है दूसरी आंग से उसको पता नहीं लग पाएगा अगर आप ही चीज़ आइंटिफाइ कर लेते हैं तो वह जो डिव उस साइड के नुरॉन्स भी डिवलप होना शुरू होंगे और वह डिवल्पमेंट जो है वह फर्स सेवन यर्ज अफ लाइफ में होनी है और अगर से लेट होजाए तो वह लेजी है उसको नहीं कर सकते हैं तो बहुत सारे लेटर एज में भी पता लगता है कि उनकी एक आ विजिन और उनको पता नहीं लगा कि दोनों आंखों से वह देख लाइए तांक यू बहुत शुक्रिया कि आपने तनी अच्छी अच्छी हमें बाते बता दी जाब बच्चों का चुंकि आप स्मार्पोन का इस्तमार्वल को बन तो नहीं कर सकते लेकिन एतियात के साथ कर और ब्लू लाइट का जिसे रॉक्स आपने का डिस्टिंस के साथ स्क्रीन हो एवन हम बच्चों की का बात करें हम सब बडों को भी इसकी बहुत जाबा जरूरत है ताभी हम ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद हाजर होंगी